Hello friends, welcome to my channel Neema's corner और मैं हूं Neema. इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो चुकी हैं और मैं लेकर आई हूं आपके लिए review Sunisa water beauty and air pad CC cream का। आज का मैंने मेकअप किया है सिर्फ इसी को यूज़ करके। मैंने बेसिकली अभी सिर्फ अपने फेस पे अपना स्किन केयर किया है और किया लगाया है प्राइमर ऑयल। इसके साथ आपको ये मशरूम शेप का ब्यूटी ब्लेंडर मिलता है। प्रोडक्ट की क्वांटिटी की अगर मैं बात करूँ, ट्वेंटी ग्राम की प्रोडक्ट क्वांटिटी मिलती है। मैं ज़रा सा भगवान को याद कर रही थी क्योंकि ये प्रोडक्ट मैं फर्स्ट टाइम यूज़ करने वाली हूँ। इसमें आपको मिरर भी मिलता है और इसकी ये प्रोटेक्शन लिड जब मैं हटा लूँगी तो मैं आपको प्रोडक्ट को दिखाती हूँ। इस प्रोडक्ट को तो भाई टिकटॉक और रील्स ने इतना फेमस कर दिया कि मैंने कहा चलो इसका रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। जब आप इसे पुश करते हो ना इस तरीके से तो प्रोडक्ट बाहर आ जाता है, ये आप देख सकते हो। बिलीव मी, इसका टेक्सचर इतना सॉफ्ट है ना कि अगर आपकी ड्राई स्किन है तो ये आपको बिल्कुल ट्राई करना चाहिए। बहुत कंसिस्टेंसी इसकी बहुत प्यारी है। देखो मैंने तो अभी प्राइमर ऑयल को यूज़ किया था इसलिए आपको मेरी स्किन थोड़ी सी ऑयली लग रही होगी, बट अगर मैं normal silicone based primer use करती ना शायद ज़्यादा अच्छा होता। इसका टेक्सचर बहुत प्यारा है। और हाँ, जो लोग कहते हैं ना कि इससे यूज़ करने के बाद आपकी स्किन एक दो टोन लाइट लगती है, मतलब ब्राइट लगती है, गोरी लगती है, तो ये बात बिल्कुल सही है। इसके साथ जो स्पॉन्ज मिलता है मैंने इसे थोड़ा सा गीला कर लिया है। अब मैं इसकी मदद से डैप डैप करते हुए इसे ब्लेंड कर लूँगी और ये ईजिली ब्लेंड होता है। आप देख सकते हो डिफरेंस, बिल्कुल ये ब्राइटन अप करता है आपकी स्किन को, थोड़ा सा गोरा गोरा सा बना देता है। अगर आप ऐसा कोई प्रोडक्ट ढूंढ रहे हो तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। बट हाँ देखो, परमानेंट तो गोरा नहीं बनाएगा, बट हाँ ये थोड़ा सा आपकी स्किन में ना एक से दो शेड आपको लाइटर कर देता है। और ये बिल्कुल वाटर प्रूफ है। इसका मैंने वाटर प्रूफ टेस्ट हाथ पे किया था बट वो क्लिप मुझसे डिलीट हो गई है। तो जैसा आपने टिकटॉक पे या रील्स पे देखा है ना, बिल्कुल ये वाटर प्रूफ है, ये बिल्कुल पसीने से बहेगा नहीं। बहुत ईजिली ब्लेंड कर लिया है मैंने इसको। मैंने इस क्लिप को बिल्कुल भी फास्ट फॉरवर्ड मोड में नहीं किया है, मतलब जितना ईजिली मैंने इसको अप्लाई किया उतना ही ईजिली मैं आपको इसे दिखा रही हूँ। अब मैंने इसकी सेकंड लेयर लगाई है अपने फेस पे, मतलब क्योंकि इसकी जो वो है ना, क्या कहते हैं उसको, कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी है और कवरेज मीडियम है। तो अगर आपको ज़्यादा कवरेज चाहिए तो आपको भी इसे मेरी तरह दो बारी अप्लाई करना पड़ेगा। बट हाँ, दो बारी अप्लाई करने के बाद भी ये बिल्कुल भी ग्रीसी नहीं लगा मुझे, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि भाई मेरे फेस पे इसने ऐसा हो गया कि पुताई कर दी, नहीं, बहुत अच्छे से ब्लेंड हो गया, बहुत अच्छे से इसने मेरे फेस पे जो तिल है ना उन्हें कवर कर लिया। तो अगर आप भी कोई अच्छा सीसी क्रीम ढूंढ रहे हो जो बिल्कुल भी ऐसा ना हो कि आपके फेस को बिल्कुल ड्राई आउट कर दे, तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। तो मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा। इसे मैं सेट कर लूँगी कॉम्पैक्ट की मदद से और ये है मेरा फाइनल लुक। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करोगे। Thank you, thanks for watching.